नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात का विषय हिंदी पाठ बारह अंधेर नगरी। इससे पहले के वीडियो के अंदर हमने अंधेर नगरी के आधे पाठ को पढ़ा था। पहला, दूसरा और तीसरा दृश्य बताया था जब महंत उनसे कहते थे कि ऐसी नगरी में रहना अच्छा नहीं है। आज हम उसके बाद के दृश्य को देखेंगे। का है दृश्य चौथा। राज्यसभा में राजा, मंत्री और सभी नौकर यथास्थान बैठे। अब राज्यसभा है कहाँ पर? राजा की सभा। तो राज्यसभा में कौन कौन थे? राजा थे, मंत्री थे और नौकर थे। पर्दे के पीछे दुहाई की ध्वनि सुनाई दे रही थी। राजा, बोलो, क्या हुआ? फिर राजा पूछते हैं कि भाई क्या हुआ? फरियादी, जो फरियाद लेकर आया, शिकायत लेके आता है, हम उसको फरियादी कहते हैं। फरियादी कहता है, महाराज, कल्लू बनिया की दीवार गिर पड़ी। भाई महाराज बोलता है कि एक कल्लू बनिया है, उसकी दीवार गिर पड़ी, सो मेरी बकरी उसके नीचे दब गई। क्या हो गई? दब गई। दुहाई महाराज, न्याय दो, मैं आपसे दुहाई करता हूँ कि आप मुझे न्याय दो। न्याय की वो क्या करता है, उससे मांग करता है। क्या बोलता है भाई, कुल्लू बनिया की है ना दीवार गिर गई, उसकी दीवार के कारण मेरी बकरी क्या हो गई, मर गई। राजा कहता है अच्छा कुल्लू बनिए को पकड़ लाओ। बोले ठीक है। अब कोई अपराध करता है तो उसको पकड़ते, तो राजा ने कहा ठीक है, उस कुल्लू बनिए को पकड़ के लाओ। नौकर दौड़कर बाहर से बनिए को पकड़ लाता है। राजा, क्यों बनिए, इसकी बकरी क्यों दबकर मर गई? अब कुल्लू बनिए से पूछते हैं कि भाई इसकी बकरी क्यों दबकर मर गई? महाराज, मेरा कोई दोष नहीं है। अब वो बोल रहे हैं महाराज इसमें मेरा क्या दोष, दीवार गिर गई, मैंने थोड़ा ना, कारीगर ने ऐसी दीवार बनाई कि गिर गई, मेरा कोई दोष नहीं है। वो दीवार किसने बनवाई थी? कारीगर ने बनवाई थी। राजा, अच्छा इस कुल्लू को छोड़ दो, कारीगर को पकड़ के लाओ। पागल है ना राजा भी, क्या बोलता है, कारीगर को पकड़ के लेकर आओ, इस कुल्लू को छोड़ दो। कुल्लू जाता है और नौकर कारीगर को पकड़ कर लाता है। राजा, क्यों कारीगर, इसकी बकरी कैसे मर गई? अब वो उससे पूछता है कि इसकी बकरी कैसे मर गई? महाराज, कारीगर कहता है महाराज मेरा क्या कसूर, मेरा कुछ कसूर नहीं, मतलब मेरा कोई दोष ही नहीं है, मेरा कोई कसूर ही नहीं है। चूने वाले ने चूना ही ऐसा खराब बनाया कि दीवार गिर पड़ी। फिर वो बोलता है कि मेरा इसके अंदर क्या कसूर, जो चूने वाला आपने देखा है ना दीवार पर, दीवार बनने के बाद चूना किया जाता है, तो बोले चूने वाले ने ही ऐसा खराब चूना बनाया कि दीवार गिर गई। राजा बोला अच्छा उस चूने वाले को बुलाओ। कारीगर निकल जाता है, चूने वाला पकड़कर लाया जाता है। फिर नौकर जाता है दौड़ा दौड़ा और किसको लाता है? चूने वाले को। राजा, क्यों चूने वाले, तुमने खराब चूना क्यों दिया? ए चूने वाले, तूने खराब चूना क्यों दिया कारीगर को? चूने वाला, महाराज मेरा कोई दोष नहीं, मतलब मेरा कोई कसूर नहीं है। भिश्ती ने चूने में पानी ज़्यादा डाल दिया था। जो भिश्ती होता है उससे चूने के अंदर पानी को बहुत ज़्यादा मिलाया था, इसलिए चूना कमज़ोर हो गया। क्यों? क्योंकि ज़्यादा पानी मिलाने पर चूना पानी जैसा हो जाएगा। राजा अच्छा उस भिश्ती को ले आओ। अब वो बोलता है, उस भिश्ती को तो देखो, कुल्लू बनिए से कारीगर कारीगर से चूने वाला, चूने वाले से अब कहाँ पहुँच गए हम? भिश्ती वाले। चूने वाला निकला जाता है और भिश्ती लाया जाता है। राजा, क्यों भिश्ती? इतना पानी क्यों डाल दिया कि इसकी दीवार गिर पड़ी और बकरी दबकर मर गई? बोले, इतने चूने में पानी क्यों डाला था जो इतनी दीवार गिर गई? साथ साथ में उसकी बकरी, भिश्ती। महाराज, गुलाम का कोई कसूर नहीं है। बोले, मैं तो आपका गुलाम हूँ, मेरा कोई कसूर नहीं, मेरा कोई दोष नहीं है। कसाई ने मशकत इतनी बड़ी बना दी थी कि उसमें से ज़्यादा पानी आ गया। मशक आप देखते हो ना, पानी भरने का एक थैला होता है। तो बोल रहा है कि कसाई ने बनाया था उसको। राजा अच्छा कसाई को ले आओ, भिश्ती को जाने दो। मतलब भिश्ती निकला, कसाई आया। राजा, क्यों कसाई? तुमने ऐसी मशक क्यों बनाई? बोले, तूने ऐसी मशक क्यों बनाई जिसका मुँह बड़ा कर दिया तो पानी अधिक निकला कसाई? महाराज गडरिये ने टके शेर पर ऐसी बड़ी भेड़ मेरे हाथ बेची की मशक बड़ी बन गई। वो बोल रहे हैं, महाराज, एक गडरिया आया था, उस गडरिये ने मुझे टके से क्या कर दी, एक भेड़ दे दी। उस भेड़ के कारण मैं वो अच्छी थी, इसलिए मशक क्या हो गया, बड़ा बन गया। फिर राजा अच्छा कसाई को निकालो, गडरिये को लाओ। अब क्या करो, कसाई को निकाल कर किसको लाओ, गडरिया। गडरिया मतलब जो भेड़ों वगैरह को हाँकता है। फिर राजा कहता है, ठीक है अच्छा कसाई को निकालो, गडरिये को लाओ। कसाई निकला जाता है, गडरिया लाया जाता है। राजा, क्यों गडरिये, ऐसी भेड़ क्यों बेची तूने, किसको बेची? बे उसको, कसाई को। गडरिया कहता है, महाराज, उधर से कोतूहल साहब की सवारी आ रही थी, इस कारण मैंने छोटी बड़ी भेड़ का ख्याल नहीं ही नहीं किया, मेरा क्या कसूर। वहां पर एक साहब थे, कौन? कोतवाल साहब, उनकी सवारी आ रही थी, वो सवारी पर थे, तो मैंने देखा ही नहीं कि भेड़ बड़ी है या छोटी। राजा, अच्छा, अब गडरिये को निकालो, कोतवाल को लेकर आओ। गडरिया निकाला जाता है, कोतवाल पकड़कर लाया जाता है, कोतवाल को अब पकड़कर लाते हैं। राजा, क्यों कोतवाल, तुमने ऐसी शानदार सवारी निकाली कि गडरिये ने घबराकर बड़ी भेड़ बेच दी। बोले, तूने ऐसी शानदार सवारी क्यों निकाली, तेरे कारण क्या हुआ? जो गडरिया था उसने अपनी बड़ी भेड़ को बेचा। महा कोतवाल, महाराज, मैंने कोई कसूर नहीं किया, मैंने कोई पाप नहीं किया, मैं तो शहर के इंतजाम के लिए जाता था, मैं तो शहर के इंतजाम के लिए जा रहा था। मंत्री, आप ही आप, यह तो बड़ा गजब हुआ, ऐसा ना हो कि ये बेवकूफ इस बात पर सारे नगर को फूंक दे या फांसी दे दे। नहीं, तुमने इतनी धूम से सवारी क्यों निकाली? फिर मंत्री कहता है, अगर ऐसा हुआ तो गजब हो जाएगा, ये जो बेवकूफ़ है ना, जो हमारे राजा कैसे बेवकूफ़ है, पूरे को सजा दे देंगे। तो मंत्री ने कहा कि नहीं, फिर भी तूने ऐसी सवारी क्यों निकाली? राजा, हाँ हाँ यही नहीं, तुमने ऐसी धूम से सवारी क्यों निकाली जिसका परिणाम यह हुआ कि एक बकरी मर गई। अब उसकी सवारी निकालना और बकरी का मर जाना है तो कोई मतलब ही नहीं है। कोतवाल, महाराज महाराज, राजा, कुछ नहीं, महाराज महाराज, ले जाओ कोतवाल को, इसे जल्दी से किस पर चढ़ा दो, फांसी पर चढ़ा दो। कोतवाल को पकड़कर ले जाया गया। अब देखो, इसकी सवारी निकालना इसकी कोई भूल नहीं थी, बकरी मरना इसमें कोई संबंध नहीं था, फिर भी उसको लगाया। पांचवा दृश्य, गोवर्धन दास जंगल में बैठा मिठाई खा रहा है। गोवर्धन दास, गुरुजी ने हमको नहाक यहाँ रहने को मना किया था, माना कि देश बहुत बुरा है, पर अपना क्या, हम किसी राजकाज में थोड़े ही है कुछ कि कुछ डर हो, क्यों हम क्यों डरे, हम तो राजकाज में है ही नहीं, भले ही बुरा होता। चार सिपाही चारों ओर से आकर उसको पकड़ लेते हैं। किसको? गोवर्धन दास को। पहला सिपाही, चल मिठाई खाकर खूब मोटा हो गया, आज मजा मिलेगा। बोले खूब मिठाई खाकर मोटा हो गया ना, अब चल तुझे मजा आएगा। गोवर्धन दास घबरा कर, यह आफत कहाँ से आई? अभी तो वो बोल रहा था कि डर नहीं, तो बोले ये आफत, ये आपत्ति कहाँ से आई? अरे भाई मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो मुझे पकड़ते हो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम मुझे पकड़ रहे हो। दूसरा सिपाही, आप बड़े मोटे हो इसलिए फांसी लगेगी, आप मोटे हो इसलिए आपको क्या मिलेगी, फांसी मिलेगी। गोवर्धन दास, मोटा होने से फांसी? अरे यहाँ पर मोटे लोगों को फांसी दी जाती है, यह कहाँ का न्याय है? ऐसा तो कोई थोड़ा ना न्याय होता है। साधुओं ने ह-, से हंसी नहीं, नहीं की जाती। पहला सिपाही, जब सूली पर चढ़ जाओगे तब मालूम होगा कि फांसी है या हंसी। बोले तुमको पता चल जाएगा तब फांसी मिल रही है या हंसी। सीधी तरह चलते हो कि, फिर वो उसको धमकी देता है कि सीधी तरह चलते हो कि घसीट कर ले चले, सीधी तरह चलना है तो चलो, नहीं तो घसीट कर ले जाऊंगा। गोवर्धन दास, बात क्या है कि एक साधु आदमी को बिना बात के फांसी पर चढ़ाना चाहता है। बोले ऐसी तो क्या बात हो गई कि साधु जो है वो आदमी को बिना बात के फांसी पर चढ़ा रहा है। दू पहला सिपाही कह रहा है बात यह है कि कल कोतवाल को फांसी का हुक्म था। किसको? कोतवाल को हमने देखा था चौथे दृश्य में। जब फांसी देने को उसे ले गए तो फांसी का फंदा बड़ा निकला। अब उसके गले में आ ही नहीं रहा, फांसी का फंदा बड़ा है, क्योंकि कोतवाल साहब दुबले, कैसे पतले। हम लोगों ने महाराज से अर्ज किया, इस पर हुक्म आया कि मोटा आदमी पकड़कर फांसी पर दे दो। देखो फांसी तो नहीं बदली है ना, उसका माप छोटा नहीं किया, पर महाराज कितना पागल है, उसके राजा ने कहा एक मोटा आदमी लेके आओ, क्योंकि बकरी मरने के अपराध में किसी ना किसी को तो सजा होना जरूरी है, नहीं तो सच्चा न्याय नहीं होगा। गोवर्धन दास चिल्लाता हुआ सिपाही उसे पकड़कर ले जाते। अब छठा दृश्य, शमशान में गोवर्धन दास को पकड़े हुए सिपाहियों का प्रवेश होता है। कहा शमशान में गोवर्धन दास, हाय बाप रे, मुझे बेकसूर को क्यों फांसी दे रहे हो? ए बाप रे, मुझे छोड़ दो, मुझे फांसी मत दो। अरे भाई, कुछ तो धर्म का ख्याल करो, मैं तो ब्राह्मण हूँ, कुछ धर्म का ख्याल करो, मुझे छोड़ दो। रोते हैं और छूटने का प्रयत्न करता है। हाय, मैंने गुरुजी का कहना ना माना, उसी का फल है। बोले, मेरे गुरुजी ने मुझसे कहा था, यहाँ रहना खतरनाक है, फिर भी मैंने उनकी बात नहीं मानी, ये उसी का फल मुझे मिल रहा है। गुरुजी कहाँ हो? गुरुजी गुरुजी। अब गुरुजी ने कहा था तो मुझे याद करना, तो वो चिल्लाता है, गुरुजी गुरुजी। गुरुजी आते हैं, जैसे आप कोई मुसीबत में होते हो, मम्मी पापा को याद करते हो। महंत, अरे बच्चा गोवर्धन दास, तेरी यह क्या दशा? महंत वहां पे आ जाते हैं, उनके गुरु पूछते, गोवर्धन तेरी यह क्या दशा हो गई? गोवर्धन दास गुरुजी को हाथ जोड़कर, गुरुजी दीवार के नीचे बकरी दबकर मर गई, जिससे मुझके लिए दी जा रही है फांसी की सजा मुझे दी जा रही है, गुरुजी मुझे बचाइए। महंत, अरे बच्चा, मैंने तो पहले ही कहा था कि ऐसे नगर में रहना ठीक नहीं है, तूने मेरी बात नहीं सुनी। बोले, मैंने तुझे पहले ही कहा था। गोवर्धन दास, मैंने आपका कहा नहीं माना, यह उसी का फल है। पैर पकड़कर रोता हूँ, प्लीज मुझे माफ कर दो, क्षमा कर दो। महंत, कोई चिंता नहीं, नारायण सब ठीक करेंगे। बोले, नारायण भगवान सब ठीक करेंगे। बाहें चढ़ाकर सिपाही से, सुनो, मुझे अपने शिष्य को अंतिम उपदेश देने दो, तुम लोग जरा किनारे हो जाओ। बोल रहे मेरे को अब इसको ये अंतिम उपदेश देने दो। सिपाही, महाराज हम हट जाते हैं, आप जरूर उपदेश दीजिए। बोलते ठीक है, क्योंकि वो ब्राह्मण थे। सिपाही हटते हैं, गुरुजी चेले को कान में कुछ समझाते हैं। गोवर्धन दास, तुम तो गुरुजी, हम अभी फांसी पर चढ़ेंगे, तुम तो गुरुजी हो, हम अभी फांसी पर चढ़ेंगे। महंत, नहीं बच्चा, हमने इतना समझाया, नहीं मानता, हम बूढ़े हुए हैं, हमको चढ़ने दो। वो बोलता है कि नहीं, मुझे फांसी पर चढ़ने दो। यहाँ पर उन्होंने क्या बनाया, एक योजना बनाई। गोवर्धन दास, स्वर्ग जाने में बूढ़ा जवान क्या, आप सिद्ध है, आपकी गति अगति से क्या, मैं फांसी पर चढ़ूंगा। बोले स्वर्ग में जाने का हक सभी का, इससे मैं ही फांसी पर चढ़ूंगा। इस प्रकार दोनों झगड़ते हैं। सिपाही परस्पर चकित होते हैं। पहला सिपाही, भाई यह क्या मामला है, कुछ समझ में नहीं आता। राजा, मंत्री और कोतवाल आते हैं, यह क्या गोलमाल है। सिपाही बोलता है, ए भाई ये तो क्या मांझ रहा है। धीरे धीरे सब आते हैं और वहां राजा आता है। सिपाही, महाराज चेला कहता है मैं फांसी चढ़ूंगा, गुरु कहता है मैं फांसी चढ़ूंगा, कुछ मालूम ही नहीं पड़ता। वो बोलता है मैं फांसी चढ़ूंगा, वो बोलता है मैं फांसी चढ़ूंगा। राजा, बाबा जी बोलो, आप फांसी क्यों चढ़ना चाहते हो? गुरुजी से पूछता है, बाबा जी आप बोलो, आप क्यों फांसी पर चढ़ना चाहते हो? महंत बोलता है, महाराज इस समय ऐसी शुभ घड़ी है, जो मरेगा सीधा स्वर्ग में जाएगा। अब राजा तो कैसा था, है? मूर्ख था तो ठीक है, राजा कैसा था? मूर्ख था। तो राजा ने पूछा उससे, ये तो कैसा था? मूर्ख था, इसको मूर्ख बनाना बहुत आसान था। तो उसने कहा कि ये ऐसी एक शुभ घड़ी है जिसमें जो मरेगा वो सीधा स्वर्ग जाएगा। मंत्री कहता है, हम तो हम ही फांसी पर चढ़ेंगे। गोवर्धन दास कहता है, नहीं नहीं, हमको हुक्म है। गो, कोतवाल, हम लटकेंगे, हमारे कारण ही तो दीवार गिरी थी। राजा, चुप रहो सब। राजा के जीते जी कौन स्वर्ग जा सकता है? हमको फांसी चढ़ाओ, जल्दी जल्दी। राजा को लोग फांसी पर चढ़ाते हैं और पर्दा गिरता है। तो देखो आपने यहाँ पर उसकी बुद्धि के कारण, है ना, बुद्धि नहीं होने के कारण उसने क्या किया, अपनी जान गंवाई। तो हमें ऐसी नगरी में बिल्कुल रहना नहीं चाहिए और हमें भी क्या करना, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करना चाहिए। आया आपको समझ में? धन्यवाद बच्चों।